नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में शाउमी रेड्मी 9 वर्सस सामसंग गैलेक्सी M02S का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे. सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की. Redmi 9 में 0.35 इंच जबकि M02S में 0.36 इंच की थिकनेस मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं weight की तो Redmi 9 में 194 ग्राम्स जबकि M02S में 196 ग्राम्स का weight देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Redmi 9 में IPS LCD जबकि M02S में RTFT LCD की डिस्प्ले मिलती है aspect ratio दोनों phone में सेम ही 20 ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Redmi 9 में 6.53 इंचर जबकि M02S में 6.5 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों phone में सेम ही 720 by 1600 मिलता है screen to body ratio Redmi 9 में 81.08 प्रतिशत जबकि M02S में 81.85 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो Redmi 9 में 279 प्रति इंच जबकि M02S में 270 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशता है की जो की mobile phone का महत्वपूम हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा features camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें mem camera की तो Redmi 9 में 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो camera की तो Redmi 9 में 8 different type के features मिल जाते हैं और M02S की बात करें तो उसमें 7 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Redmi 9 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते हैं और M02S में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 3 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Redmi 9 में Power of a GE8320 जबकी M02S में Adreno 506 मिलता है Chipset की बात करें तो Redmi 9 में MediaTek Helio G35 और M02S में Qualcomm Snapdragon 450 मिलता है बात करें RAM की तो Redmi 9 में 4GB की RAM मिलती है जबकी M02S में 2 Variant देखने को मिलता है जिसमें 3GB, 4GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो Redmi 9 में 64GB की Storage मिलती है जबकी M02S में 2 Variant देखने को मिलता है जिसमें 32GB, 64GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो Redmi 9 में up to 512GB जबकि M02S में up to 1TB है Operating System दोनों फोन में Android V10 कीट देखने को मिलती है Battery की बात करें तो दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 3 Colors option देखने को मिलते है Sub Information देखने के बाद बात करें Price की तो Redmi 9 में एक ही Variant देखने को मिलता है जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 8,799 रुपीस में मिल जाता है वही अगर बात करें M02S की तो उसमें 2 Variant देखने को मिलते है जो की 3GB RAM 32GB Storage के साथ 10,499 रुपीस 4GB RAM 64GB Storage के साथ 9,999 रुपीस में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Xiaomi Redmi 9 में 7 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Samsung Galaxy M02S की तो उसमें 4 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रन्ट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मंस में M02S आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Poco C31 है, दुसरा Tecno Spark Go 2022 है, तीसरा Xiaomi Redmi 9 Power है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi 9 है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना